हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को biharimedia की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, गोवा पुलिस में सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल के एक हजार संतानवे पदों पर बम्पर बहाली। जी हां, गोवा पुलिस ने सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल के पदों पर बम्पर भर्ती निकाली है। गोवा पुलिस में बतौर एसआई या पुलिस कांस्टेबल अपना करियर बनाने के इच्छुक अभ्यर्थी के लिए एक हजार संतानवे पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। गोवा पुलिस की भर्ती में आवेदन करने के इच्छुक अभ्यर्थी citizen dot Goa police dot government dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अभ्यर्थी इन पदों के लिए 30 अप्रैल तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि एसआई के लिए 145, पुलिस कांस्टेबल के लिए आठ सौ उनहत्तर, एलडीसी के लिए 34 पद शामिल है। इसके अलावा आपको बता दें कि अलग अलग पद के लिए शैक्षणिक योग्यता भिन्न भिन्न है, इसीलिए विस्तृत जानकारी के लिए आप पूरा notification citizen dot Goa police dot government dot in पर जाकर डाउनलोड करके अवश्य देखें। बिहार के 30 जिलों में दो सौ उनचालीस नए कोरोना संक्रमित मिले। पटना में सबसे अधिक 113 पॉजिटिव की हुई पहचान। जी हां, होली के दिन बिहार के 30 जिलों में दो सौ उनचालीस नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। राज्य में कोरोना के सक्रिय मरीजों की संख्या चौदह सौ सतासी तक पहुंच गई है। वहीं पिछले 24 घंटे में संतानवे संक्रमित मरीज इलाज के बाद स्वस्थ हुए हैं। राज्य में कोरोना संक्रमित के स्वस्थ होने की दर अंठानवे दशमलव पैंतीस फीसदी हुई है। कोरोना से एक संक्रमित मरीज के इलाज के दौरान मौत भी हो गई है। राज्य में सत्तर हजार बासठ सैंपल की कोरोना जांच की गई है। आपको बता दें कि राज्य में अब तक दो लाख पैंसठ हजार एक सौ चौरानवे नए कोरोना संक्रमित की पहचान की जा चुकी है, जिसमें दो लाख बासठ हजार एक सौ तैंतीस कोरोना संक्रमित इलाज के बाद स्वस्थ हो चुके हैं। वहीं राज्य में अब तक पंद्रह सौ तिहत्तर कोरोना संक्रमित की इलाज के दौरान मौत हो चुकी है। बड़ी खबर, नीतीश ने नालंदा दुर्घटना पर जताया शोक, मृतकों को परिजनों को मिलेगी इतनी राशि। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने नालंदा जिले के तेल्हाड़ा थाना क्षेत्र में अनियंत्रित ट्रक से कुचलकर मरने वाले लोगों के परिजनों के प्रति गहरी शोक संवेदना व्यक्त करते हुए मृतकों के आश्रितों को चार चार लाख रुपए अनुग्रह राशि देने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही उन्होंने दुर्घटना में घायल लोगों को निःशुल्क समुचित इलाज का निर्देश भी दिया है।
राम को दान देने में हनुमान सबसे आगे, पटना के हनुमान मंदिर ने दी सबसे ज्यादा राशि। दान देने वाले करोड़पति जिलों में पटना, भागलपुर, औरंगाबाद, आरा और गया शामिल। जी हां, राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण के लिए पटना के हनुमान मंदिर ने पाँच करोड़ की राशि पाँच सालों में देने का फैसला लिया है। पटना के राजवंशी नगर हनुमान मंदिर ने संग्रह अभियान में 10 लाख रुपए दिए हैं। इन मंदिरों के अलावा भी बिहार के विभिन्न मंदिर समितियों की तरफ से राम मंदिर निर्माण के लिए दान राशि दी गई है। आपको बता दें कि राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण निधि संग्रह की तरफ से मिले आंकड़े के मुताबिक बिहार में दान देने में सबसे आगे पटना रहा, जिसने छह करोड़ पच्चीस लाख पंद्रह हजार तीन सौ उनसठ का दान दिया। वहीं दानापुर ने अलग से एक करोड़ बाईस लाख अंठानबे हजार चार सौ सैंतीस का दान दिया है। इसके अलावा भागलपुर ने एक करोड़ छियासठ लाख चौदह हजार, आरा ने एक करोड़ ग्यारह लाख बावन हजार, औरंगाबाद ने एक करोड़ सत्ताईस लाख चौरानबे हजार, गया ने एक करोड़ तीस लाख उन्यासी हजार, बांका ने इकसठ लाख अस्सी हजार, जमुई ने चौंतीस लाख अंठानबे हजार, मुंगेर ने चालीस लाख अड़सठ हजार, लखीसराय ने इक्कीस लाख उनहत्तर हजार, शेखपुरा ने तेईस लाख पंद्रह हजार और नवादा ने अस्सी लाख नब्बे हजार का दान दिया है। बड़ी खबर, 31 मार्च से पटरी पर दौड़ेगी पटना जनशताब्दी एक्सप्रेस, एक साल बाद बुकिंग शुरू। जी हां, पूर्व मध्य रेलवे ने वाराणसी और पटना जंक्शन के बीच चलने वाली जनशताब्दी एक्सप्रेस का परिचालन शुरू करने का फैसला किया है। यह ट्रेन वाराणसी के पास मंडुवाडीह से खुलकर पटना जंक्शन तक जाती है। इसका परिचालन शुरू होने से बिहार और यूपी के बीच रेल यातायात सुगम होगा। इस ट्रेन का लाभ वाराणसी के साथ ही उत्तर प्रदेश के गाजीपुर, बिहार के बक्सर, आरा, पटना और अन्य कई जिलों के यात्रियों को होगा। बड़ी खबर, सभी केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन की तारीख जारी, एक अप्रैल से नामांकन की प्रक्रिया होगी शुरू। जी हां, केंद्रीय विद्यालय संगठन ने सभी केंद्रीय विद्यालय में नामांकन की तिथि जारी कर दी है। इच्छुक अभिभावक एक अप्रैल से कक्षा एक के लिए नामांकन फॉर्म भर सकते हैं। कक्षा एक के लिए ऑनलाइन फॉर्म ही भरे जाएंगे। ऑनलाइन फॉर्म के लिए केवीएस ने ऐप भी जारी किया है। अभिभावक ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप K V S online admission dot K V S dot government dot in पर जाकर भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दसवीं बोर्ड रिजल्ट आने के 10 दिन के अंदर ग्यारहवीं में नामांकन की तिथि जारी होगी। इसके अलावा कक्षा दो तथा अन्य कक्षाओं का पंजीकरण 8 अप्रैल से 15 अप्रैल के बीच होगा। बड़ी खबर, होली के बाद कब जारी होगा मैट्रिक का रिजल्ट, बिहार बोर्ड ने की है ये तैयारी। जी हां, बिहार बोर्ड अब होली के बाद जल्द ही मैट्रिक का परिणाम जारी करने वाला है। मैट्रिक रिजल्ट को लेकर लगातार छात्र इंतजार कर रहे हैं। इंटरमीडिएट परीक्षा का रिजल्ट जारी करने के दौरान ही बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया था कि अप्रैल के पहले हफ़्ते में मैट्रिक के नतीजे भी जारी किए जा सकते हैं। सूत्रों की माने तो इस साल दी गई मैट्रिक परीक्षा के नतीजे 5 अप्रैल तक बिहार बोर्ड जारी कर सकता है। बिहार बोर्ड की तरफ़ से 17 फरवरी से 14 फरवरी के बीच मैट्रिक परीक्षा का आयोजन किया गया था। आपको बता दें कि परीक्षा में छियासठ परीक्षार्थी शामिल हुए थे। बिहार में फर्जी शिक्षकों के बुरे दिन शुरू, मचा हड़कंप। जी हाँ, बिहार में फर्जी तरीके से शिक्षक बनने वालों के लिए बुरे दिन शुरू हो गए हैं। मिली जानकारी के मुताबिक बिहार में फर्जी तरीकों से शिक्षक बनने वाले लोगों पर निगरानी विभाग एक्शन लेने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। खबर के मुताबिक हरलाखी थाना क्षेत्र के पोदगा नया प्राथमिक विद्यालय में पिछले दस वर्षों से कार्यरत शिक्षक को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है। इस शिक्षक पर फर्जी तरीके से नौकरी करने का आरोप लगा है। इसके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई है। बता दें कि शिक्षक पर विभाग को फर्जी शैक्षणिक प्रमाण पत्र देकर धोखाधड़ी करने का आरोप लगाया गया है। शिक्षक के भर्ती प्रक्रिया के दौरान इन्होंने जो शैक्षणिक प्रमाण पत्र विभाग में जमा किए थे, वह जाँच के दौरान फर्जी पाए गए हैं। बिहार पंचायत चुनाव की तारीखें मई से भी आगे जाने की बड़ी संभावना। जी हाँ, बिहार के पंचायत चुनाव में इस देरी बढ़ती जा रही है। राज्य निर्वाचन आयोग ने इस महीने की शुरुआत में सभी जिला निर्वाचन अधिकारी को 10 चरणों में चुनाव संपन्न कराए जाने को लेकर एक प्रस्ताव भेजा था। उम्मीद जताई जा रही कि 10 मार्च तक पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी हो जाएगी, लेकिन स्थिति यह है कि अब चुनाव की अधिसूचना मार्च तो दूर अप्रैल के पहले सप्ताह में भी जारी होने की उम्मीद नहीं है। यह भी जानना होगा कि पिछली बार पंचायत चुनाव की अधिसूचना 25 फरवरी 2016 को ही जारी हो गई थी। आपको बता दें कि इस बार राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव की तैयारी तो समय शुरू कर दी, लेकिन चुनाव में ईवीएम के इस्तेमाल को लेकर पेच अभी तक फंसा है। इस वजह से पंचायत चुनाव का निर्धारित समय पर होना अब असंभव होता जा रहा है। ईवीएम खरीद को लेकर चल रहे गतिरोध का मामला राज्य निर्वाचन आयोग ने पटना उच्च न्यायालय में भी लाया है। इस मामले में अब तक हुई सुनवाई से कोई नतीजा नहीं निकला है। 6 अप्रैल को मामले की अगली सुनवाई है। गौरतलब है कि राज्य निर्वाचन आयोग ने बिहार में अप्रैल और मई महीने के दरमियान 10 चरणों में चुनाव कराने की तैयारी कर रखी है। बड़ी खबर, एक अप्रैल से इनकम टैक्स रिटर्न में देनी होगी ये जरूरी जानकारी। जी हाँ, एक अप्रैल से नया वित्त वर्ष शुरू हो रहा है। नए वित्त वर्ष में इनकम टैक्स रिटर्न से जुड़े कई अहम बदलाव होंगे, इसीलिए आपको नए सिरे से प्लानिंग करने की जरूरत है। नए वित्त वर्ष में आपको अपनी टैक्स रिटर्न में कई तरह की जानकारियां जरूर देनी होगी। ऐसा नहीं करने पर आपको मुसीबत उठानी पड़ सकती है। साथ ही जुर्माना भी देना होगा। खासकर शेयर बाजार में ट्रेडिंग करने वाले या फिर डिविडेंड से कमाई करने वालों को इसका खास ख्याल रखना होगा। नए वित्त वर्ष में share trading, mutual fund transaction, dividend income, post office deposit और एनबीएफसी डिपॉजिट की पूरी जानकारी टैक्स डिपार्टमेंट को जानकारी देनी होगी।
बड़ी खबर, कोविन पोर्टल हुआ अपग्रेड, एक अप्रैल से डेली एक करोड़ रजिस्ट्रेशन हो सकेंगे एक्सेप्ट। जी हाँ, देश भर में एक अप्रैल से 45 साल से ज़्यादा उम्र के सभी लोगों का टीकाकरण शुरू किया है। इससे रजिस्ट्रेशन के बढ़ने की संभावना को देखते हुए कोविन पोर्टल अपग्रेड किया गया है। पोर्टल पर 1 अप्रैल से डेली एक करोड़ रजिस्ट्रेशन एक्सेप्ट हो सकेंगे। इसके साथ ही प्रतिदिन 50 लाख लोगों का वैक्सीनेशन रिकॉर्ड किया जा सकता है। बड़ी खबर, अप्रैल के बाद स्नातक पास छात्राओं को पचास हजार व इंटर पास को मिलेंगे पच्चीस हजार रुपये। जी हाँ, वर्ष 2021-22 में एक अप्रैल के बाद स्नातक और इंटरमीडिएट उत्तीर्ण छात्राओं को मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के तहत दोगुनी राशि मिलेगी, यानी कि एक अप्रैल के बाद इंटरमीडिएट उत्तीर्ण करने वाले अविवाहित छात्राओं को दस हजार की जगह पच्चीस हजार की राशि मिलेगी। वहीं स्नातक उत्तीर्ण करने वाले सभी छात्राओं को पच्चीस हजार के बदले पचास हजार की राशि उनके बैंक खाता में दी जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के सभी सरकारी विश्वविद्यालयों के साथ पांच केंद्रीय विश्वविद्यालय सहित विभिन्न शिक्षण संस्थानों की सूची भी संकल्प के साथ दे दिए गए हैं। इकतीस मार्च तक राशन कार्ड को आधार से लिंक कराना जरूरी, ऐसा नहीं करने पर अनाज से रह जाएंगे वंचित। जी हां, बिहार के राशन कार्ड धारकों के लिए एक बड़ी खबर है। यदि आपने अब तक राशन कार्ड को आधार से लिंक नहीं कराया है तो 31 मार्च तक जरूर करवा ले। ऐसा नहीं करने पर राशन दुकान से अनाज का उठाव नहीं कर पाएंगे। इस बात की जानकारी खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के सचिव विनय कुमार ने दी है। आए दिन राशन लूट का मामला सामने आता रहा है, जिस पर लगाम लगाने की कोशिश की जा रही है। इसी के मद्देनजर केंद्र सरकार के निर्देश पर राज्य के सभी राशन कार्ड धारकों को आधार से लिंक कराया जा रहा है। इसे लेकर 31 मार्च तक लाभुकों को अपने परिवार के सभी सदस्यों का आधार नंबर जुड़वाना जरूरी हो गया है। एनटीपीसी परीक्षा स्पेशल ट्रेन 1 अप्रैल से 8 अप्रैल तक। जी हां, रेल भर्ती बोर्ड द्वारा संचालित एनटीपीसी की परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी की सुविधा के लिए चलने वाली पटना आनंद विहार टर्मिनल पटना एनटीपीसी परीक्षा स्पेशल ट्रेन के परिचालन तिथि में आंशिक बदलाव किया गया है। इस परीक्षा स्पेशल ट्रेन का परिचालन अब 1 से 8 अप्रैल तक प्रतिदिन होगा। आपको बता दें कि ट्रेन संख्या zero three two nine seven Patna Anand Vihar terminal NTPC परीक्षा स्पेशल 1 से 7 अप्रैल तक, जबकि zero three two nine eight Anand Vihar terminal Patna NTPC परीक्षा स्पेशल 2 से 8 अप्रैल तक प्रतिदिन चलेगी। बिहार के एमएलए ने वर्ल्ड शूटिंग में जीता स्वर्ण। आईएसएसएफ वीमेन ट्रैप इवेंट में राजेश्वरी मनीषा के साथ श्रेयसी सिंह को स्वर्णिम सफलता। अंतर्राष्ट्रीय शूटर और जमुई की एमएलए श्रेयसी सिंह ने एक बार फिर बिहार और देश का नाम ऊंचा किया है। उन्होंने रविवार को दिल्ली में आयोजित आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप के वीमेंस ट्रैप टीम इवेंट में स्वर्ण पदक जीता है। श्रेयसी सिंह के अलावा टीम के अन्य सदस्यों में मनीषा कीर और राजेश्वरी कुमारी थी। इस टीम ने फाइनल मैच में कजाकिस्तान को 6-0 की बढ़त से मात दी है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि देश में सर्वाधिक सोना किस राज्य से प्राप्त होता है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।